एलो दोस्तो दोस्तो आज अपनी इस वीडियो में मैं आपको हल्दीराम नमकीन के बारे में बताऊंगा दोस्तो आज जिस हल्दीराम नमकीन के बारे में बताऊंगा और आने वाली वीडियो में मैं आपको 10 रुपे वाली हल्दीराम नमकीन के बारे में बताऊंगा दोस्तो आप हल्दी राम नमकीन का बिजनस करके बहुत अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हो दोस्तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजिए और बैल आइकन को दबा दीजिए और दोस्तो एक लड़ी 12 पीस की होती है तो मतलब 60 रुपे का माल होता है दोस्तो आपकी एक लड़ी अगर आप दुकंदार को सिंगल पीस में सेल करोगे तो दोस्तो आपको 52 रुपे की एक लड़ी बिकेगी दोस्तो हल्दी राम नमकीन की 5 रुपे वाली पेटी आपको 2,025 रुपे की मिल जाएगी और दोस्तो उसके हिसाब से आपकी एक लड़ी की कोष्ट 48 रुपे 21 पैसे आ गई ठीक है दोस्तो दोस्तो आपकी ये सेल होगी 52 रुपे तो दोस्तो आपको एक लड़ी पे 3.78 पैसे का मार्जन होगा दोस्तो आपकी एक पेटी में 42 लड़ी है तो आपको टोटल एक पेटी पे 160 रुपे का मार्जन होने वाला है दोस्तो अगर आप हल्दी राम नमकीन का बिजनस शुरू करते हो तो दोस्तों आपको एक पेट्टी पे 160 रुपे का मार्जन आसानी से मिल जाएगा दोस्तों हल्दी राम नमकीन ऐसी नमकीन है जो सबसे ज़्यादा बिक्ती है अगर आप इसका विजनस करोगे तो आप बहुत फायदे में रहने वाले हो आपको इसे बेचने में भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली ये बड़ी आसानी से हर दुकान पे आपको बिक्ती मिलेगी आशा करता हूं दोस्तों मेरे द्वारत दी कही जानकार ये आपको अच्छी लगी होगी दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें और हमारे इस चैनल पर नहीं आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें